तो जय हिंद बच्चों, तो लेकर आ चुका हूँ मैं आप लोगों के लिए class 11th mathematics circle chapter से नेक्स्ट वीडियो। और आज हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं एक्सरसाइज 12.2। ठीक है, ऑलरेडी मैंने आप लोगों को कॉन्सेप्ट बता दिए, सारे सॉल्ड एग्जांपल्स करवा दिए और अब बारी है एक्सरसाइज की। तो चलिए फटाफट देख लीजिएगा क्या कहा जाता है एक्सरसाइज के क्वेश्चंस में। तो यहाँ पे हमसे कहा जा रहा है कि which of the following equations represent a circle, if so determine its radius as well as centre. ठीक है ना, सर्कल क्यों लिख दिया मैंने, सेंटर। ठीक है, ओके। तो फटाफट देख लेते हैं कि किस तरीके से करेंगे। ऑलरेडी मैंने इस टाइप के क्वेश्चन आपको एग्जांपल में करवाया हुआ है, जहाँ पे आपको बताना होता है कि जो इक्वेशन ऑफ सर्कल दिया है वो सच में एक सर्कल को बना रहा है या फिर नहीं, या फिर नॉर्मली कोई कर्व है, राइट। तो सर्कल को बनाने के लिए हमारे पास एक कंडीशन होती थी जिसमें हमें करना होता था, फाइंड करना होता था G square plus F square minus C, G square plus F square minus C. अगर ये पॉजिटिव वैल्यू आता था ग्रेटर देन जीरो तो कहते थे सर्कल बढ़िया तगड़ा सा बनेगा। अगर ये नेगेटिव वैल्यू आता था लेस देन जीरो तो हम कहते थे नहीं भैया सर्कल एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। और अगर वो जीरो आ जाता था तो हम कहते थे सर्कल तो है बट रेडियस इज जीरो। मतलब इस कंडीशन को हम सर्कल को सेंटर तो होता था लेकिन जो आपके पास रेडियस होता था वो होता था जीरो। और इस केस वाले को सर्कल को हम कहते थे डीजनरेट सर्कल्स, राइट। तो यही कंडीशन हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो बिना टाइम के बाद स्टार्ट करते हैं। और आप लोगों को याद होगा X square plus Y square plus two G X plus two F Y plus C is equal to zero, that's your general form of circle. ये चीज़ आपको सबको याद है, ठीक है ना। तो यहीं से हम कंपेयर करेंगे और यहाँ से जी और एफ की वैल्यू निकालेंगे। तो जहाँ पे सेंटर क्या होता है, माइनस का जी और माइनस का एफ, ठीक है ना। रेडियस क्या होता है आपके पास, रेडियस यही चीज़ होती है, बस स्क्वायर रूट के अंडर अंदर होता है, ठीक है ना। G square plus F square minus C. चलो वो तो खैर बात की बात है सेंटर रेडियस की, कि अगर पहले सर्कल पता करना है कि है या नहीं, तो उसके लिए हमें यही चीज़ निकालनी है, G square plus F square minus C. तो जी एफ और सी तो निकालना पड़ेगा भाई। तो सबसे पहले कॉफिशिएंट देखना है कि वन वन होना चाहिए जो कि है। यहाँ से जी की वैल्यू देखेंगे तो क्या होगा, इसको इसको कंपेयर करेंगे तो इस वाले को और इस वाले को कंपेयर करेंगे तो जी की वैल्यू टू मिलेगी आपको। तो इसको निकालते थे टू का स्क्वायर कर देंगे प्लस में, यहाँ से कंपेयर करेंगे तो जी की वैल्यू माइनस था प्लस था, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, हाँ माइनस था। तो यहाँ से तो टू आ गया तो टू का स्क्वायर हो जाएगा और ये माइनस का है तो एफ की वैल्यू माइनस का टू हो जाएगा। आ रहा है ना, सॉल्ड एग्जाम्पल देखिएगा किस तरीके से कंपेयर करके बताया मैंने आप लोगों को। तो ये हो जाएगा आपके पास माइनस का टू, तो प्लस में माइनस टू का क्या कर देंगे हम, स्क्वायर कर देंगे। फिर करेंगे सी की वैल्यू निकालनी, माइनस करना है सी की वैल्यू, सी की वैल्यू कितना है माइनस वन, तो ये हो जाएगा प्लस का वन, ये वाला सी की वैल्यू माइनस वन है, ठीक है ना, तो हो जाएगा प्लस वन। इसको सॉल्व करते हैं, टू का स्क्वायर फोर, फिर टू का स्क्वायर फोर, माइनस टू का स्क्वायर भी फोर ही होगा, प्लस वन, तो कितना आया नाइन। नाइन आपके पास ग्रेटर देन जीरो है, और अगर आपके पास नाइन ग्रेटर देन जीरो है तो बस भैया फिर क्या टेंशन वाली बात है, उसका सेंटर भी होगा और रेडियस भी होगा, सर्कल लाइक करेगा, सर्कल बनेगा, ठीक है ना, क्योंकि ये ग्रेटर देन जीरो है। तो सेंटर क्या होता है, minus G comma minus F, तो माइनस जी और माइनस एफ मतलब माइनस, तो, अ, जी की वैल्यू कितनी आई थी, माइनस टू, अ, जी की वैल्यू टू आई थी, लेकिन माइनस जी होता है तो माइनस लगाएँगे, जी की वैल्यू टू, फिर माइनस लगाएँगे एफ की वैल्यू, एफ की वैल्यू माइनस टू थी तो प्लस का टू हो जाएगा, ये आपका सेंटर हो गया। रेडियस क्या होता है, ये वाली जो वैल्यू निकाला आपने उसी को स्क्वायर रूट ले लीजिए, क्योंकि अंदर में वही तो है ना रेडियस के, तो square root of nine which is three, तो रेडियस आपने थ्री निकाल दिया। इस तरह से काम करना है आपको। ये छः के छः क्वेश्चन आपके पास सिर्फ और सिर्फ इसी तरह से सॉल्व होंगे। आइए दूसरे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो यहाँ से आप देख पाए जी की वैल्यू आ जाएगी आपके पास माइनस का टू और एफ की वैल्यू आ जाएगा आपके पास माइनस का फोर, ठीक है, और सी की वैल्यू है माइनस का फोर्टी फाइव। तो अगर मैं निकालता हूँ G square plus F square minus का सी, तो जी स्क्वायर मतलब माइनस टू का स्क्वायर तो फोर, माइनस फोर का स्क्वायर तो सोलह, माइनस का सी मतलब प्लस का फोर्टी फाइव, तो ये भी ग्रेटर देन जीरो है, देख लीजिए ऐड कर लेता हूँ बीस, सिक्सटी फाइव हो जाएगा, है ना, sixty five which is greater than zero. तो आपको साफ साफ दिख रहा है तो, अ, सर्कल भी, अ, बनेगा यहाँ से, तो जी और F minus G comma minus F इसका सेंटर होता है, वैल्यू पुट कर देंगे तो आ जाएगा टू कॉमा फोर, ठीक है। चलो रेडियस निकालेंगे तो अंडर रूट सिक्सटी फाइव, ये जो निकला होता है उसी अंडर रूट में ले लेते हैं, बात खत्म, गॉट इट। चलिए नेक्स्ट की बात कर लेते हैं। अगर हम, अ, थर्ड पार्ट की देखते हैं, वो सेकंड पार्ट था, ये आपके पास थर्ड पार्ट है, ओके। अब इसमें देखते हैं तो आपके पास जी की वैल्यू आ जाएगी टू और एफ की वैल्यू आ जाएगी वन और सी की वैल्यू आ जाएगी आपके पास फोर्टीन, ठीक है। तो कर देते हैं G square plus F square minus का सी, जी स्क्वायर मतलब दो का स्क्वायर चार, एफ स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर वन, माइनस सी मतलब फोर्टीन, तो ये आ रहा है less than zero, less than zero, minus का आएगा भाई चार एक पाँच, माइनस का नाइन आएगा, तो माइनस का नाइन तो भैया लेस देन जीरो है ना, जब लेस देन जीरो होता है तो सर्कल एग्जिस्ट नहीं करता है, तो इस केस में आपको ना सेंटर निकालना है और ना ही आपको रेडियस निकालना है, ठीक है। चलिए अगर हम फोर्थ पार्ट देखते हैं तो इसको पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाएँगे, मतलब इक्वल टू में जीरो रखना है, बाकी सबको एल एच एस में लेकर आना है, ठीक है। चलिए तो लेकर आ जाते हैं हम यहाँ पे, इधर इधर वाली चीज़ों को मिटा देता हूँ मैं, ओके। अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो देखिए सबसे पहले तो अंदर लाइए, स्टैंडर्ड फॉर्म में बनाएँगे इसको, टू एक्स की स्क्वायर प्लस टू वाई की स्क्वायर तो माइनस फाइव एक्स हो जाएगा, माइनस का सेवन हो जाएगा, माइनस का थ्री और इक्वल टू में जीरो, ठीक है। इतनी बात। अब क्या करना है आपको, सभी को दो से डिवाइड कर देना। सर ये क्यों कर रहे हो, क्योंकि एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट वन होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि जो इसका जनरल फॉर्म होता है उसमें एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो वन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बच जाएगा मेरे पास एक्स की स्क्वायर प्लस वाई की स्क्वायर, और यहाँ पे देखिए टू टू से डिवाइड कर रहा हूँ तो आ जाएगा ये माइनस का five by two times x minus का seven by two times Y और माइनस का three by two that is equal to zero. अब जी और एफ की वैल्यू निकालिए, जी की वैल्यू आ जाएगी, इसको दो से डिवाइड करेंगे तो माइनस फाइव बाई फोर और इसको दो से डिवाइड करेंगे तो माइनस सेवन बाई फोर और जो सी की वैल्यू आपके पास माइनस थ्री बाई टू। तो निकाल लेते हैं फटाफट, G square plus F square minus का सी, इसका स्क्वायर करेंगे तो twenty five by four plus में इसका स्क्वायर करेंगे तो forty nine by sixteen, four क्यों सिक्सटीन होगा ना इसमें भी, हम्म। ठीक है, क्योंकि देखिए इसका स्क्वायर करेंगे तो सिक्सटीन आएगा, सही ना। चलिए, और माइनस सी की value minus three by two है तो प्लस का थ्री बाई टू हो जाएगा। चलिए इनको सॉल्व कर देते हैं। इसको मैं क्या करता हूँ, एट से मल्टीप्लाई भी कर देता हूँ, एट से डिवाइड भी कर देता हूँ। नीचे वाले सेम होंगे, ऊपर वाले को प्लस कर दीजिए। Twenty five plus forty nine plus आठ दिया चौबीस डिवाइडेड बाय मैं सोलह हो जाएगा, ठीक है। ओके, तो इनको ऐड कर देता हूँ मैं, पच्चीस सोलह उनचास, उनचास उनचास नाइन्टी एट डिवाइडेड बाय मैं सोलह, ये कहानी हो गई आपके पास। तो ये क्योंकि देखिए ग्रेटर देन जीरो है तो सर्कल एग्जिस्ट करेगा, तो सेंटर क्या होगा, इसी का, इसी का ही क्या करना है आपको, चेंज कर देना है, ठीक है। तो कितना हो जाएगा फाइव बाई फोर और सेवन बाई फोर इसका सेंटर हो गया, साइन चेंज कर देना क्योंकि minus G comma minus F होता है सेंटर, और रेडियस इसी में स्क्वायर रूट लगा दीजिए, बात खत्म, ठीक है ना, रेडियस हो जाएगा। गॉट इट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास फिफ्थ, तो फिफ्थ में अगर आप देखें तो बड़ा ही इंपॉर्टेंट केस है, अच्छे समझिएगा। यहाँ से तो एच कॉमा के मिल जाएगा जिसको हम सेंटर कहते थे, तो माइनस थ्री कॉमा टू आएगा क्योंकि माइनस होता है तो साइन चेंज करके लेना, तो ये सेंटर हो गया आपके पास, अच्छी बात है। दूसरी चीज़ रेडियस अगर आप देखें तो यहाँ पे जीरो आएगा, रेडियस जीरो आएगा मतलब डीजनरेट कंडीशन आएगी, डीजनरेट, डीजनरेट सर्कल बनाएगा यहाँ पे, क्योंकि रेडियस आप सब जीरो पता चल रहा है, ठीक है ना। आप चाहे तो जी निकालने हैं, वो, ये स्टैंडर्ड फॉर्म में लाके इस वाले फॉर्म में लें, जी एफ निकाल लें और माइनस का सी करते G square F square minus C, तो भी आपके पास क्या आने वाला है, जीरो आएगा आपके पास, कोई दिक्कत वाली बात। नेक्स्ट अगर हम इसकी बात करते हैं इस वाले की, तो यहाँ से भी काम कर लेते हैं भाई। अगर हम यहाँ से देखें तो जी की वैल्यू कितनी आएगी, जी की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास ट्रिंग करके A by two minus A by two, ठीक है ना। नेक्स्ट आपके पास यहाँ से एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास, माइनस बी बाई टू, और सी की वैल्यू कितनी है, है ही नहीं, जीरो है आपके पास, ठीक है ना, वो है ही नहीं, जीरो है आपके पास। तो सॉल्व कर देते हैं इसको, तो जी स्क्वायर मतलब ये ए स्क्वायर बाई फोर और ये भी आ जाएगा बी स्क्वायर बाई फोर और माइनस का सी विच इज जीरो। तो आंसर क्या आएगा, A square plus B square by four which is positive. आप देख सकते हैं किसी भी हालत में नेगेटिव होने का हो ही नहीं सकता चांस, तो आपके पास सेंटर भी लाई करेगा, सर्कल भी लाई करेगा, ठीक है ना, सर्कल लाई, सर्कल बनेगा। तब आपको क्या करना है, इसका साइन चेंज कर दिया तो बन-, बना लेगा ए बाई टू, फिर बना लेगा आपके पास B by two, A by two and B by two, ठीक है ना, ओके। और रेडियस क्या हो जाएगा आपके पास, रेडियस आपको पता है अंडर रूट में यही ले लेंगे, स्क्वायर रूट कर देंगे इसी का, G square plus F square minus C का। तो इस चीज़ की वैल्यू कितनी आई है, इसी चीज़ का स्क्वायर रूट लगा दीजिए, आपका रेडियस जो है वो तैयार मिलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ठीक है, इतनी बात, चलें आगे। और कहाँ चलें, ये तो क्वेश्चन ही हो गया। चलिए आगे को चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर सेकंड के पास। तो ये ऐसे ही थोड़े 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 से कंसेप्ट को बहुत अच्छे तरीके से प्यार से अप्लाई कीजिएगा ना, तो सारे जो काम है आपके वो बन जाएंगे। ठीक है, चलिए आगे की बात कर लेते हैं। इसमें कहा जाता है the radius and the circle, sorry the radius of the circle, okay, इस वाले सर्कल, ये सर्कल की इक्वेशन आपको दिख रही होगी, इस सर्कल का जो रेडियस है वो ये चीज़ है। मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया दो दूनी चार एक पाँच, फाइव बाई टू है, रेडियस कितनी इसकी फाइव बाई टू है। ठीक है, ओके। कहता है find the value of K, K की वैल्यू निकालनी है। तो पहले सबसे पहले इतना काम कर लेते हैं, ठीक है ना, रेडियस दे रखा है, अब हम के की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए यहाँ से तो हमें जी और एफ की वैल्यू मिल जाएगी और साथ में सी की वैल्यू भी मिल जाएगी। तो सबसे पहले जी की वैल्यू देखिए कितनी आएगी, माइनस का वन, और एफ की वैल्यू कितनी आएगी थ्री बाई टू, तो और सी की वैल्यू कितनी है के। तो रेडियस का फॉर्मूला क्या होता है, रेडियस का फॉर्मूला होता है अंडर रूट में G square plus F square minus का सी, सबकी वैल्यू पुट कर दीजिए, के की निकल जाए निकल जाएगा। रेडियस कितना है मेरे पास फाइव अपॉन में two is equal to under root में जी का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर वन प्लस में एफ का स्क्वायर मतलब थ्री बाई टू तो नाइन बाई फोर हो जाएगा, माइनस का सी की जगह पे के, स्क्वायरिंग बहुत साइड कर दीजिए, आ जाएगा twenty five by four is equal to one बचा प्लस में नाइन बाई फोर बचा माइनस का के बचा। यहाँ से हम के की वैल्यू निकाल देंगे, बात खत्म। इस के को इधर ले आइए, प्लस का हो जाएगा, इसको उधर भेज दीजिए, तो one plus nine by four और माइनस का ट्वेंटी फाइव बाई फोर, बस यहाँ से सॉल्व कर देंगे, हमें के की वैल्यू जो है वो मिल जाएगी। ठीक है ना, चलिए सॉल्व कर देते हैं एलसीएम लेकर, तो चार आ जाएगा एलसीएम, ये आ जाएगा चार, ये आ गया चार, ये आ गया नौ, ये हो गया पच्चीस, नौ चार तेरह हो गया, नौ चार तेरह, तेरह और बारह कितना होता है पच्चीस होता है ना, तो बारह बच जाएगा, माइनस का बटे में चार काट देंगे तो के की वैल्यू आ जाएगी आपके पास नेगेटिव ऑफ थ्री। तो एक बार मैं आंसर मैच कर लेता हूँ। सेकंड क्वेश्चन का आंसर है के की वैल्यू माइनस थ्री। चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है, ये बन गया हमारे पास। चलिए आगे की बात कर लेते हैं। अब हमारे पास इसमें एक क्वेश्चन और पूछा गया है, इसमें एक क्वेश्चन और पूछा गया है जिसमें कहा जाता है also find the equation of the diameter which passes through the point this. हमसे कहा जाता है एक इक्वेशन बताइए सर्कल, सॉरी डायमीटर की, जो भी सर्कल था उसके डायमीटर की इक्वेशन बताइए। तो देखिए इसके लिए आपको स्ट्रेट लाइन का कॉन्सेप्ट आना चाहिए, और नहीं तो क्लास टेंथ से याद कीजिए, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन वाली ही कंसेप्ट है। तो इक्वेशन कैसे बनाते थे, मान लेते हैं कि हमारे पास एक सर्कल है इस तरह से, और हमें क्या क्या पता है इसका, वो सबसे पहले तो वो चीज़ देख लीजिए। सबसे पहले हमें पता है कि फाइव कॉमा और ये मिक्स्ड फ्रैक्शन में तो फाइव बाई टू हो जाएगा, five comma five by two से पास होता है, कहीं भी ले लीजिए five comma five by two, यहाँ से पास हो रहा है सर्कल। और एक चीज आपको अच्छे से पता है कि इसका सेंटर क्या है, इसका सेंटर क्या है हमारे पास, जी और एफ की वैल्यू हमने निकाल लिया था ना, जी की वैल्यू कितनी थी, ये रहा माइनस वन, तो सेंटर हो जाएगा वन क्योंकि माइनस जी होता है, और ये भी हो जाएगा माइनस का, जो कि माइनस का हो जाएगा तो ये हो जाएगा एफ सेंटर हो गया। अब इसी चीज़ को, इसी रेडियस को अगर मैं आगे यहाँ तक एक्सटेंड कर देता हूँ तो क्या ये डायमीटर नहीं बन गया? तो ड-, इस डायमीटर का हमें दो पॉइंट मालूम है, इस डायमीटर का हमें दो पॉइंट मालूम है, पहला ये रहा, दूसरा ये रहा, जहाँ से हमें पास होता हुआ दिख रहा है। तो हम क्या करेंगे, टू पॉइंट फॉर्म लगा देंगे, टू पॉइंट फॉर्म। पहली बार सुन रहे हो फिर तो गलत बात है भाई, टेंथ क्लास में सुना होगा टू पॉइंट फॉर्म। दो पॉइंट से हम इक्वेशन कैसे बनाते थे किसी भी चीज़ का, राइट। चलिए बनाकर दिखाता हूँ। फॉर्मूला होता था y minus y one is equal to y two minus y one divided by x two minus x one is equal to, no, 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 bracket में एक्स माइनस एक्स वन। ये होता था आपके पास इक्वेशन। इसको हम एम कहते थे, स्लोप कहते थे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सॉल्व कर देते हैं। तो इसको मान लेते हैं एक्स वन, इसको मान लेते हैं वाई वन, इसको मान लेते हैं एक्स टू, इसको मान लेते हैं वाई टू। किसी को भी उधर से मानिएगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है ना। चलिए, तो y माइनस का वाई वन, वाई वन कितना है, माइनस थ्री बाई टू, तो ये हो जाएगा प्लस का three by two is equal to y two minus y one, y two minus y one, तो फाइव बाई टू में से माइनस हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू, तो प्लस का थ्री बाई टू डिवाइडेड बाई में x two minus x one, मतलब फाइव में से माइनस करेंगे वन, और ब्रैकेट में एक्स माइनस एक्स वन के जगह पे आपके पास है वन, ठीक है। चलिए अब इसको सॉल्व कर देते हैं तो हमें इक्वेशन मिल जाएगा। ये लिख देते हैं y प्लस का three by two is equal to, इसको सॉल्व करते हैं इसको तो कितना हो जाएगा eight by four, eight by two, तो टू फोर आ जाएगा, फोर, और नीचे में भी आपके पास फोर है, ब्रैकेट में एक्स माइनस का वन, ये काट देगा तो वन आ जाएगा। मेरे पास बचा y प्लस का three by two is equal to x minus का वन, ठीक है। चलिए इधर उधर कर लेते हैं, y को उधर भेज देते हैं तो ये हो जाएगा x minus y minus one is equal to three by two, one उधर भेज देते हैं तो मेरे पास क्या हो जाएगा थ्री बाई टू प्लस का वन, तो क्या हो जाएगा फाइव बाई टू, क्या हो जाएगा फाइव बाई टू, तो ये हो जाएगा मेरे पास फाइव बाई टू, और क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा two x minus two y that is equal to five. तो एक बार मैं आंसर मैच कर लेता हूँ कि ऐसा ही कुछ है या फिर नहीं है। Which question it is, second ना, two x minus two y that is equal to five, exact same same. तो ये कहानी थी आपके पास क्वेश्चन नंबर सेकंड की, आई होप आपको समझ में आया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। अगर आप लोगों को किसी भी क्वेश्चन में कुछ डाउट आता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको क्या करना है इस नंबर पे भेज देना, आपको प्रॉपर वीडियो सॉल्यूशन जो है वो मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, find the equation of the circle, the end points of whose, uh, di-, uh, one diameter are the centres of the circle this and this. बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन दिया है, बस इस क्वेश्चन को समझने की जरूरत है। इसमें कहा जाता है कि जो एक सर्कल का जो एंड पॉइंट्स होते हैं, एंड पॉइंट्स होते हैं, वो क्या है, सेंटर है किसके, इन दो सर्कल्स के। तो हमें क्या करना है, ऐसा कर लेते हैं हम, जैसे कि मेरे पास ये एक मेन सर्कल है, ठीक है ना, मेन सर्कल है, तो मेन सर्कल है तो एक पॉइंट यहाँ लेता हूँ, एक पॉइंट यहाँ लेता हूँ, और ये हमारा सेंटर हो गया, ये पूरा का पूरा डायमीटर मान लीजिए, ये पूरा का डायमीटर मान लीजिए। तो इसका जो एंड पॉइंट है, डायमीटर का जो एंड पॉइंट है वो क्या है पता है, बाकी दो, बाकी दो सर्कल का सेंटर है। तो बाकी दो सर्कल का सेंटर बना देता हूँ भाई, बाकी दो सर्कल का सेंटर बना देता हूँ। जैसे कि मैंने ऐसे बना दिया, इस तरीके से बना दिया। तो मान लेते हैं कि इसका जो सेंटर लाई कर रहा है वो यहाँ पे लाई कर रहा है। एक और ऐसा ही कॉपी कर देता हूँ, इसको मैं क्लोन बना देता हूँ, इसको मैं यहाँ पे ला देता हूँ। तो इसका भी सेंटर मान लेता हूँ कहाँ पे लाई कर रहा है, बिल्कुल इस वाली जगह पे लाई कर रहा है। तो इन दोनों, अच्छा कमाल वाली बात है कि हमें इन दोनों सर्कल का इक्वेशन मालूम है, येलो वाले का, इन दोनों के इक्वेशंस मालूम है। तो क्या हम इनके सेंटर्स नहीं पता कर सकते, ये वाले और ये वाले, आसानी से। तो सेंटर्स पता करते हैं पहले, और एक बार जब हमें सेंटर्स पता चल जाएगा ना, तो इस सर्कल का जो डायमीटर फॉर्म होता था, डायमीटर के दो एंड्स पता चल जाएँगे मुझे, तो जो डायमीटर, अ, फॉर्म होता था उसको हम अप्लाई करके इक्वेशन बना देंगे, बात खत्म, ठीक है। तो सबसे पहले पहले सर्कल पे नजर मारिए, यहाँ से जी की वैल्यू आपको थ्री देखने को मिलेगा और एफ की वैल्यू आपको माइनस सेवन देखने को मिलेगा। तो इसका सेंटर हो जाएगा माइनस थ्री कॉमा सेवन, क्योंकि minus G comma minus F होता है, ठीक है। दूसरे वाले से यहाँ से आ जाइए, जी की वैल्यू जो देखने को मिलेगी आपको वो देखने को मिलेगा माइनस का टू और एफ की वैल्यू देखने को मिलेगा फाइव। तो इस वाले का सेंटर हो जाएगा two comma minus five, two comma minus का फाइव। अब हमें क्या करना है, इक्वेशन बनाना है। तो याद कीजिए डायमीटर फॉर्म याद आ रहा है, डायमीटर फॉर्म याद आ रहा है। देखिए चीज़ों को आपको याद रखनी पड़ेगी, इसीलिए मैं आप लोगों को वीडियो की नंबरिंग कर देता हूँ ताकि आप स्टार्टिंग से देखते रहें, सब कुछ बिल्कुल क्लैरिफाई करते हुए आए, तो कि यहाँ पे अगर मैं कुछ नई चीज़ भी बताऊँ तो आपको ईजिली समझ में आ जाए, राइट। खैर नई चीज़ तो आप लोगों के लिए यह है नहीं, अगर आप मानते हैं तो भैया पढ़ नहीं रहे हैं तो दिक्कत है, ध्यान रखिएगा। तो डायमीटर फॉर्म पहले मैं लिख देता हूँ एक्स माइनस एक्स वन, फिर आ जाएगा आपके पास x minus x two plus y minus y one, फिर लिख देता हूँ मैं वाई माइनस का y two that is equal to zero. अब लिख देता हूँ मैं एक्स माइनस का एक्स वन, एक्स वन कितना है देख लेते हैं, यहाँ पे नेमिंग लग कर लीजिएगा अगर आप लोगों को दिक्कत होती है तो एक्स वन वाई वन और ये हो जाएगा आपके पास x two y two. X minus x one is minus three तो प्लस का थ्री बना लेगा, फिर x minus x two, x two की जगह टू है प्लस में वाई माइनस वाई वन की जगह सेवन है और फिर ब्रैकेट में वाई माइनस वाई टू की जगह माइनस फाइव है तो ये प्लस का फाइव बना देगा। चलिए इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, एक्स से दोनों को करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स, थ्री से दोनों करेंगे थ्री एक्स माइनस का सिक्स प्लस ये आ जाएगा y square plus five y minus का सेवन वाई माइनस का thirty five is equal to zero, ठीक है ना। चलिए अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से ये ले-, निकाल लेते हैं x square plus y square और इसको सॉल्व कर देंगे तो प्लस का एक्स और इसको सॉल्व कर देंगे तो माइनस का टू वाई और इसको इसको कर देंगे तो माइनस का forty one that is equal to zero. ये कौन सा क्वेश्चन था, question number I think three था ना, just let me check. X square plus y square plus x minus two y minus forty one that is equal to zero, exact same same या okay. Next let's move towards our next question.
यहाँ पे देखिए बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन दिया है। कई बार बच्चों को थोड़ा बहुत सोचना पड़ता है, जब तक आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तो मज़ा नहीं आएगा भाई। अगर आप लोगों को कंसेप्ट क्लियर नहीं हो रहा तो पर्सनल ऑनलाइन क्लास लेकर, क्योंकि देखिए कुछ ऐसे भी बच्चे होते हैं, सभी का जो माइंड प्रोसेसिंग है वो एक तरह से नहीं होता, नो डाउट, ठीक है ना। तो कुछ बच्चे को स्लो समझ में आता होगा, कुछ बच्चों को फास्ट समझ में आएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो जो थोड़े स्लो हैं उनको नीड है एक पर्सनल टीचर की, ठीक है ना। तो हो सकता है अगर आप आसपास में आपके कोई भैया दीदी टीचर सर जो भी हैं उनसे पर्सनली अगर आप एक घंटे के टाइम ले सकते हैं तो काफ़ी बेस्ट रहेगा, और उनसे एक एक छोटी छोटी चीज़ों का जो डाउट रहता है आप लोगों को वो क्लियर करवा लीजिए। नहीं तो मेरे से आप पर्सनली ऑनलाइन क्लास ले सकते हैं, वो भी आपके पास बेस्ट रहेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वहाँ पे आपके हिसाब से पढ़ाया जाएगा, यहाँ पे हर स्टूडेंट के हिसाब से पढ़ाया जाता है। देखिए मेरा टारगेट है कि मैं किसी ना किसी तरह से आपकी मदद करूँ और कुछ नहीं, ठीक है ना। तो वो चाहे आप किसी और टीचर से मदद लें, आपका भला हो, किसी भी तरीके से ले, उससे कुछ भी फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। बस कॉन्सेप्ट को क्लियर करवाइए अच्छी तरह से। अब आते हैं इस क्वेश्चन में, इसमें कहा जाता है one end of a diameter of the circle is this. तो फिर से हमें सर्कल है और डायमीटर फॉर्म फिर से लगाने की यहाँ जरूरत पड़ सकती है। एक सर्कल है और सर्कल का जो वन एंड है, वन एंड है, मान लेते हैं ये वाला हमारा डायमीटर हो गया, तो जो एक एंड है वो टू कॉमा वन है, वो क्या आपके पास टू कॉमा वन है, ऐसा दिया हुआ, टू कॉमा वन दिया हुआ, ठीक है। चलिए आगे कहा जाता है find the coordinates of the other end. हमें इसका कोऑर्डिनेट निकालना है, तो मान लेते हैं इसको ए कॉमा बी है, तो हमें ए कॉमा बी मतलब ए और बी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। अब हमसे कहा जाता है इस सर्कल का जो इक्वेशन है वो ये है, तो सर्कल का इक्वेशन से हम आसानी से सेंटर निकाल सकते हैं, बताइए हाँ या नहीं, सेंटर निकाल सकते हैं, आई ना बात समझ में। तो चलो हम सेंटर निकालने की तैयारी करते हैं। ये वाली देखिए, यहाँ से जी की वैल्यू आ जाएगी माइनस थ्री बाई टू और एफ की वैल्यू आ जाएगी आपके पास फाइव बाई टू, और minus G comma minus F होता है सेंटर, तो ये हो जाएगा three by two comma minus five by two. बताइए किस तरह की कोई दिक्कत, हमें सेंटर पता चल गया। अब सेंटर जो है, सेंटर उसे हम जनरली एक्स कॉमा वाई बोलते हैं। ये वाला एक्स वन और ये वाला वाई वन होता है, ये वाला एक्स टू होता है, ये वाला वाई टू होता है। और अगर कभी आप लोगों ने मिड पॉइंट सुना होगा, mid point, mid point formula of course सुना होगा, नो डाउट, आपने बहुत बार यूज़ भी किया है मिड पॉइंट फार्मूला। तो उसका जो कोऑर्डिनेट होता है एक्स कॉमा वाई, वो किसके इक्वल होता है पता है, X one plus X two by two comma Y one, Y one plus Y two by two. तो ये कहानी होती है आपके पास कोऑर्डिनेट्स की। अगर हम एक्स की बात करते हैं तो देख सकते हैं एक्स कितना है, थ्री बाई टू है। वाई की बात करते हैं तो कितना है आपके पास, माइनस फाइव बाई टू, ठीक है ना। चलिए next X one plus X two, मतलब X one plus X two ऐसे करके, तो टू प्लस का A divided by two comma आपके पास हो जाएगा Y one plus Y two, तो वन प्लस का B, one plus B by में टू, तो ये हो जाएगा आपके पास इस तरह से। अब क्योंकि ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट इक्वल है, मतलब एक्स वाला एक्स के कोऑर्डिनेट के इक्वल होगा और वाई वाला वाई के कोऑर्डिनेट के इक्वल होगा, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ three by two that will be equal to two plus A by two, cross multiply कर दीजिए, यहाँ से ए की वैल्यू मिल जाएगी आपको।
इसको कर देंगे तो आ जाएगा फोर प्लस टू ए। अब टू से टू काट सकते हैं, नीचे नीचे सेम है इक्वल टू में टिडिंग टिडिंग करके, तो three is equal to two plus A आ जाएगा। इधर कर देंगे तो थ्री माइनस टू हो जाएगा, तो ए की वैल्यू वन आ गई। आई ना बात समझ में, ए की वैल्यू जो है वो वन आ गई। उसी तरह से आप minus five by two that will be equal to one plus B by two, यहाँ से इसको उड़ा दीजिए, वन इधर आ जाएगा, माइनस का सिक्स बना लेगा, तो बी की वैल्यू माइनस का सिक्स आ गया। तो जो अदर एंड था डायमीटर का वो वन कॉमा माइनस का सिक्स हो जाएगा, वन कॉमा माइनस का सिक्स हो जाएगा। तो एक बार आंसर में मैच कर लेता हूँ क्वेश्चन नंबर फोर का, वन कॉमा माइनस का सिक्स, और ये एग्जैक्ट बिल्कुल सही है। तो आई होप ये स्टार्टिंग के चार क्वेश्चन कहीं ना कहीं थोड़े बहुत, अ, सेम कंसेप्ट पे, थोड़े बहुत सेम कंसेप्ट पे बेस्ड थे। आगे के जो पांच क्वेश्चन है नाइन तक वो सेम कंसेप्ट पे बेस्ड है। तो मैंने सुना कि उनको, मैंने सोचा कि उनको जो है वो एक वीडियो में प्रॉपरली बता दिया जाएगा, that would be the best I think, right. तो चलिए उम्मीद करते हैं इस वीडियो में जितनी भी चीज़ें आप लोगों को बताई गई थी वो सभी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगे। और अगर ऐसा है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अगर इस चैनल पर एक नए स्टूडेंट है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद।